हेलो दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे इस चैनल में। दोस्तों, आज मैं आपको कार्तिक मास में कुछ नियम बताए गए हैं कि कार्तिक मास का व्रत और तप जो लोग करते हैं उसे कौन-कौन से नियम को अपनाना चाहिए, वो कौन से नियम हैं जिन्हें कि कार्तिक मास में अपनाने से फल की प्राप्ति होती है, शुभ फल मिलता है। तो आज मैं अपने इस वीडियो में पांच नियम बताऊंगी जो कि कार्तिक के महीने में वो नियम अवश्य ही अपनाने चाहिए। कार्तिक मास को बड़ा ही पवित्र मास माना जाता है। धर्मशास्त्रों के अनुसार पूरे कार्तिक मास में व्रत एवं तप का विशेष महत्व बताया गया है। कार्तिक मास में कुछ नियम प्रावधान माने गए हैं जिन्हें करने से शुभ फल मिलते हैं। तो आइए जानते हैं कि वो कौन से पांच नियम हैं जिन्हें कि हमें कार्तिक के महीने में करना चाहिए। पहला है स्नान। कार्तिक के महीने में सूर्योदय से पहले उठकर स्नान एवं पूजा करनी चाहिए। पूरा कार्तिक सूर्योदय से पहले उठ जाइए और स्नान करके पूजा कीजिए और फ्रेश वस्त्र पहनिए जो कि शुद्ध कपड़ा हो। दूसरा, तुलसी पूजा। इस महीने में तुलसी पूजा का विशेष महत्व है। तुलसी के पूजन से पुण्य प्राप्ति होती है और व्यक्ति के जीवन का कष्ट कम होता है। वैसे तो साल भर लोग तुलसी पूजा करते ही हैं, लेकिन कार्तिक के महीने में जो तुलसी पूजा होती है उसका अपना अलग ही महत्व है। तीसरा है काम दीपदान करना। इस महीने में पवित्र नदी में दीपदान अवश्य करना चाहिए, इससे पुण्य मिलता है। चौथा काम है भूमि पर शयन। जो लोग कार्तिक के महीने में व्रत करते हैं उन्हें भूमि पर सोना चाहिए। भूमि पर सोने से मन में सात्विकता का भाव आता है तथा अन्य विकार भी समाप्त हो जाते हैं। यदि आप भूमि पर किसी कारणवश सोने में सक्षम नहीं हैं तो भूमि पर आप चादर या चटाई डालकर भी सो सकते हैं। पांचवा कारण है, पांचवा नियम है कार्तिक मास का व्रत करने वालों को चाहिए कि वह अपने मन पर संयम रखे, नियमानुसार पूजा करें, मन को शांत रखे, गुस्सा आदि ना करे, किसी की निंदा ना करे, मन को पूजा पाठ में लगाए। तो दोस्तों, मैंने आपको कार्तिक मास के कुछ नियम बताए, वो अपनाएं और अपनी हर मनोकामना को पूरी करें। दोस्तों, जो लोग कार्तिक महीने में व्रत और तप करते हैं उन्हें मोक्ष की प्राप्ति होती है और भगवान उससे प्रसन्न होकर सभी मनोकामना पूरी करते हैं। तो ये थी मेरी कार्तिक मास के बारे में कुछ नियम, उसे अपनाएं और अपनी मनोकामना पूरी करें। आशा करती हूँ कि मेरा वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks.